Good afternoon, welcome to Reliable. JEE Main का जो सेकंड अटेम्प्ट था यानी कि अप्रैल अटेम्प्ट था, उसका फर्स्ट पेपर कल हुआ बच्चों, और उसके बाद शाम को सेकंड पेपर हुआ। हमने दोनों ही पेपर्स के सॉल्यूशंस को बनाया। फर्स्ट पेपर के जो सॉल्यूशंस थे उसके हमने वीडियो भी अपलोड किए, और Kota के अंदर, Kota Coaching सिटी के अंदर लगभग लगभग कह सकते हो, मतलब मैं दावे के साथ तो नहीं कह रहा, लेकिन लगभग लगभग हम फर्स्ट थे, प्रथम इंस्टीट्यूट थे जिसने सॉल्यूशंस जो हैं वो बनाए टाइमली। ये रिलायबल की डायनेमिक टीम की करामात है, या ये कह सकते हो कि डायनेमिक टीम के साथ उसके बच्चों का जो सपोर्ट है वो इतना अच्छा है कि इनके बीच में इतना बढ़िया एक तरह से कॉम्बिनेशन बैठता है कि वो एक दूसरे की बात को फटाफट समझ जाते हैं। तो बच्चों ने बहुत क्विकली हमको क्वेश्चंस बताए और उन्होंने बहुत कम समय में लगभग 27 क्वेश्चन, 27 से 28 क्वेश्चन जो है कल रिट्रीव किए, और शाम वाले स्लॉट में हमने 20 से 22 क्वेश्चन जो है वो रिट्रीव किए। तो <clears throat> मैं चंद्रशेखर शर्मा आपको head of department physics Reliable Institute Kota आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि जो पहला पेपर था और जो दूसरा पेपर था उसकी बारीकियां क्या है, क्या उसके अंदर हम देख सकते हैं किन टॉपिक्स को ज्यादा वेटेज मिला, किन टॉपिक्स को कम वेटेज मिला, ताकि आने वाले समय में जो बच्चे JEE Main का एग्जाम देंगे कल परसों नरसों, एक तो उनको थोड़ा सा माइंड सेट रहेगा कि कौन से टॉपिक का वेटेज ज्यादा है, और थोड़ा सा आइडिया लगेगा कि पेपर कैसा आया था, टफनेस क्या है, ट्वेल्थ वाले पोर्शन में से ज्यादा सवाल थे या इलेवेंथ वाले में से ज्यादा सवाल थे, किस टॉपिक में क्वेश्चंस किस तरह के क्वेश्चंस थे, इजी थे, मॉडरेट थे, वो सब चर्चा अपन यहाँ पे करेंगे शॉर्ट में। तो first of all we are going to discuss about first paper of first shift, यानी कि मॉर्निंग शिफ्ट में जो पेपर था उसके बारे में डिस्कशन करेंगे 6th April का। तो according to our analysis we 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 were able to retrieve 27 questions. Out of those 27 questions, 22 questions were found to be easy, 2 questions were moderate and there was no question जिसको हम बोल सकते हो कि वो टफ था। यानी कि अगर अपन JEE Main के पहले पेपर की बात करें जो कि 6 अप्रैल के मॉर्निंग शिफ्ट में हुआ था, तो कोई क्वेश्चन हमारी टीम को ऐसा नहीं लगा जो कि टफ कैटेगरी में आता हो, इसीलिए <clears throat> उसका जो ओवरऑल टफनेस इंडेक्स है वो आता है 1.18। <clears throat> देखिए सबसे इजी 1, यानी कि सारे क्वेश्चन इजी हो तो उसका इंडेक्स आता है 1, सबसे टफ का आता है 3। अगर आप मिडल में हैं तो 1.5 के आसपास अगर अपन बात करें तो वो होता है कि 50-50 है, लेकिन इसका जो इंडेक्स आ रहा है it is very close to 1, यानी कि ये पेपर को हम लोग कह सकते हैं कि ये स्कोरिंग साइड पे पेपर था। तो एक स्कोरिंग पेपर आप बोल सकते हैं, इजी कैटेगरी का paper. If you talk about topics, तो हम जो 27 क्वेश्चंस हमने रिट्रीव किए, आप देख सकते हैं मेजोरिटी किन टॉपिक्स में से क्वेश्चंस पूछे गए। सबसे पहले बात करते हैं इलेक्ट्रोडायनेमिक्स।
करंट इलेक्ट्रिसिटी से दो क्वेश्चंस थे, एक ही चैप्टर से दो क्वेश्चंस, क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चंस थे। देन कैपेसिटर से एक क्वेश्चन, इलेक्ट्रोस्टैटिक से एक क्वेश्चन, तो टोटल चार क्वेश्चंस करंट इलेक्ट्रिसिटी से हैं। अगर अपन वेटेज वाइज बात करें तो 16% वेटेज जो है वो इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का है। करंट से दो, कैपेसिटर से एक, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से एक, तो टोटल चार क्वेश्चन इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से। 60% weightage is a fair weightage. यहाँ मैं देख पा रहा हूं, हाँ, अगर अपन इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की बात करें, ये तो हो गया ट्वेल्थ वाले पोर्शन में, जो पोर्शन हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है, जिसको अपन स्कोरिंग मानते हैं, मैग्नेटिक फील्ड ईएमआई को काउंट करते हुए, ईएमआई इसमें नहीं है, ईएमएफ का एक क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन ईएमएफ के दिख रहे हैं, ओके, एसी का कोई क्वेश्चन नहीं है, ईएमआई का भी क्वेश्चन नहीं है, ओके। तो आ, हम देख सकते हैं कि इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में से, यानी कि जिसमें मैग्नेटिक फील्ड को भी मैं शामिल कर रहा हूं, टोटल मिला करके थ्री प्लस फोर सेवन क्वेश्चन हैं। सेवन क्वेश्चंस का मतलब हो गया टोटल मिला के 28% weightage, which is a fair weightage. तो जो बच्चे कल परसों नरसों एग्जाम देने वाले हैं, ध्यान रखिएगा, current, capacitor, electrostatic, magnetic field, EMI में से क्वेश्चंस आएंगे। एक एक क्वेश्चन मिनिमम हर चैप्टर में से आने वाला है, ऐसा इस पेपर को देख के लग रहा है। If you come to KTG and thermodynamics, KTG and thermodynamics से एक क्वेश्चन है, यानी कि यहाँ का जो वेटेज है हल्का सा रिड्यूस हुआ है। हालांकि हमारे पास अभी 27 क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन और बाकी हो सकता है उनमें से कोई क्वेश्चन केटीजी का मिले। मेरी एक्सपेक्टेशन है कि इसका 10% वेटेज लगभग होना चाहिए, तो एक आध क्वेश्चन इसमें और मिलना चाहिए। If you talk about mechanics, there are 10 questions in mechanics. दो क्वेश्चन काइनेमेटिक्स के हैं, one question from elasticity viscosity, then errors, circular motion, rigid body. Rigid body में से सर्कुलर मोशन में दो क्वेश्चन है, रिजिड बॉडी में से एक क्वेश्चन है। ग्रेविटेशन दो क्वेश्चन, ग्रेविटेशन में इस वाले पेपर में एक साथ दो क्वेश्चन पूछ लिए गए, मैंने खुद उसका सॉल्यूशन बनाया था दोनों क्वेश्चंस का, और दोनों क्वेश्चंस बहुत आसान थे। देन फ्लूइड का एक क्वेश्चन था, यानी कि मैकेनिक्स का अगर वेटेज की बात करें तो लगभग 40% वेटेज जब भी हमारे पास जो पेपर रिट्रीव हुआ उसके अंदर है। Again it is a fair weightage. Mechanics का वेटेज लगभग 30 से 35-40% के बीच में रहता है, जो कि इसमें था। Now coming to modern physics. Modern physics में से तीन क्वेश्चन थे, लगभग 12% वेटेज जो कि एक्सपेक्टेड रहता है। ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स में कहीं दिख रहा है वेटेज थोड़ा सा कम है, क्योंकि जनरली ऑप्टिक्स में 5 से 10% वेटेज, 10% के आसपास वेटेज रहता है, जिसके अंदर आपका रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, वो सारी चीजें आती है, वे ऑप्टिक्स आ जाता है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट आ जाता है। तो यहाँ पर ऑप्टिक्स का जो वेटेज है थोड़ा सा कम है, लेकिन ठीक है, हो सकता है तीन क्वेश्चन में एक आध क्वेश्चन और मिले।
हाँ, खास तौर पे देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन और सेमीकंडक्टर, जिसके लिए हम हमेशा बोलते हैं, हर मोटिवेशन क्लास में बोलते हैं, हर JEE Main के सेशन में बोलते हैं कि इन टॉपिक्स पे क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो आप देख सकते हैं तीनों टॉपिक्स पे एक एक क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे है। <clears throat> Waves के, वेव का एक क्वेश्चन है, एसएचएम का एक क्वेश्चन है। This is also part of mechanics. मैं एसएचएम को मैकेनिक्स के साथ ही जोड़ूँगा। तो मैकेनिक्स का लगभग 44% वेटेज है। वेव्स में साउंड वेव का एक क्वेश्चन है। एक्सपेक्टेशन रहती है कि एक स्ट्रिंग एक साउंड का क्वेश्चन आए, बट it's fine. Somehow अगर मैं कहूं तो वेटेज लगभग सब जगह अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड है। फ्लूइड का मुझे कोई क्वेश्चन इसमें नजर नहीं आ रहा, एक मेरे को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नजर नहीं आ रहा, बाकी तो मोटा मोटा मुझे सब यहाँ पे नजर आ रहे हैं। एक बार इस पाई चार्ट पे देख लेते, देख सकते हैं हम सबसे बड़ा जो पोर्शन है वो किसका है। अगर अपन चैप्टर वाइज बात करें तो जो सबसे बड़ा पोर्शन है देखिए मॉडर्न Physics का दिख रहा है यहाँ पे, largest portion of modern physics. Although modern physics के अंदर तीन चार छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं तो उन सबका मिला के वेटेज है। ईएमएफ का एक बहुत शानदार पोर्शन है 11% के आसपास, देन काइनेमेटिक्स 7%, ग्रेविटेशन के दो क्वेश्चन एक साथ आ गए, इससे उसका वेटेज बढ़ गया। तो ये मेजर वेटेज वाले टॉपिक्स हैं, लगभग लगभग सारे टॉपिक्स यहाँ पे कवर्ड हैं। कहीं कुछ चीज नजर नहीं आ रही तो मुझे सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स इसके अंदर नजर नहीं आया, उसके अलावा फोर्स एंड डैम्ड ऑसिलेशन इसके अंदर नजर नहीं आ रहा है मुझे, डिफ्रैक्शन पोलराइजेशन इसके अंदर मुझे नजर नहीं आया। ईएम वेव और पीओसी तो था, लेकिन डिफ्रैक्शन पोलराइजेशन का कोई क्वेश्चन यहाँ पे नहीं था। If you talk about class wise analysis then approximately 52% weightage is from class 11th and 50% weightage is from uh, class 12th. Although ये दोनों जो uh, दोनों जो दोनों का जो सम है वो 100% से ज्यादा निकल गया, there must be some error. तो लेकिन इसको देख के ऐसा लग रहा है 11 का जो वेटेज है वो ज्यादा है और मोटा मोटा 50-50% दोनों का वेटेज है, क्योंकि अभी भी तीन क्वेश्चन हमारे पास जो है रिट्रीव होना बाकी है। Now coming to the second paper, जो शाम वाला शिफ्ट था, <clears throat> एक्चुअली इसमें बच्चों की संख्या कम होने की वजह से हम लोग पेपर को पूरा रिट्रीव नहीं कर पाए और फिर लेट भी हो रहा था, बच्चे जनरली शाम को थक जाते हैं। तो हम लोग जितने क्वेश्चंस रिट्रीव कर पाए उस लिहाज से अगर देखा जाए तो out of 20 questions 14 questions are easy, 3 questions are moderate and 1 question is tough, and our difficulty index is again closer to 1। इसका मतलब पेपर को, इसको भी आप इजी कैटेगरी में मान सकते हैं। स्कोरिंग पेपर था सेकंड वाला शिफ्ट वाला भी। ओके ओके चलिए अब हम क्वेश्चन वाइज एनालिसिस करते हैं। तो 20 क्वेश्चंस में से आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक से है, दो क्वेश्चन करंट से है, इसमें फिर से करंट के दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ईएमएफ से है, एक क्वेश्चन एसी से है, दो क्वेश्चन इसमें केटीजी से, इसमें एक क्वेश्चन बढ़ गया है केटीजी का, काइनेमेटिक्स से दो क्वेश्चन हैं, रिजिड बॉडी से एक क्वेश्चन है, ग्रेविटेशन से दो क्वेश्चन है, अगेन दो क्वेश्चन है। फ्लूइड जिसको मैं फर्स्ट पेपर में मिस कर रहा था, आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्लूइड आ जाए आ गया है।
Then modern physics, again there are three questions, same similar kind of weightage in paper 1 as well as paper 2. Optics, geometrical optics का एक क्वेश्चन है, EM wave का एक क्वेश्चन है, प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन का एक क्वेश्चन है, सेमीकंडक्टर का एक क्वेश्चन है। यानी कि मोटा मोटा अगर हम देखें तो इन 20 क्वेश्चन से आइडिया लग रहा है कि बिल्कुल सेम एग्जैक्ट पेपर 1 जैसा पैटर्न है और क्वेश्चंस का सीक्वेंस भी लगभग लगभग सेट सा है। यहाँ देख सकते हैं केटीजी का वेटेज 10% है, ग्रेविटेशन का वेटेज 10% है। परसेंटेज यहाँ इसलिए बढ़ गया क्योंकि अभी 20 क्वेश्चंस में से वेटेज निकाला जा रहा है। 30 क्वेश्चंस में से वेटेज निकालेंगे तो कम आएगा ये, लेकिन 20 में से अगर देखा जाए तो इनका वेटेज है सबसे ज्यादा में से, मॉडर्न का वेटेज है फिफ्टी परसेंट, फिफ्टीन परसेंट। अगर इन अभी तक के अवेलेबल क्वेश्चंस में से देखा जाए तो 60% ट्वेल्थ का है और 40% जो है इलेवेंथ का है। लेकिन मेरा यकीन है कि जो बाकी 10 क्वेश्चंस हैं, जब उनकी रिपोर्ट भी हमारे पास आ जाएगी, I am sure कि ये वेटेज लगभग लगभग 50-50% रहने वाला है। मुझे पूरी उम्मीद है कि रिलायबल जो सॉल्यूशंस आपके लिए बना रहा है, रिलायबल जो एनालिसिस आपको दे रहा है, वो एनालिसिस से आपको डेफिनेटली फायदा मिलेगा। इस एनालिसिस के जरिए <clears throat> आप अपना माइंड मेकअप कर सकते हैं कि जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको कौन से वाले पोर्शन को अटेम्प्ट करना है। जैसे आप Physics, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों के एनालिसिस को सुनिए। अगर आपको लगता है कि Physics के पेपर ज्यादा इजी आ रहे हैं तो आप अपना पेपर Physics से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके अलावा कोई टॉपिक ऐसा जो Physics में आपने मान लो नहीं पढ़ा, कम पढ़ा है, लेकिन आपको दिख रहा है कि क्वेश्चंस ज्यादा आ रहे हैं, तो एटलीस्ट जनवरी अटेम्प्ट के जितने भी क्वेश्चंस उस पर्टिकुलर टॉपिक के हैं उनको देख कर जाइए। हो सकता है कि कोई सीन क्वेश्चन वहां पे मिल जाए, because JEE main exam जो होता है वो रिपीटेटिव नेचर का होता है, कई बार क्वेश्चंस हमको रिपीटेशन के साथ मिल जाते हैं। तो I hope कि आप इसका फायदा उठाएंगे। वो सारे बच्चे जिनको इसका फायदा मिल सकता है, प्लीज आप उन बच्चों के साथ भी इन वीडियोस को शेयर करिए। यदि आपको लगता है कि कुछ और वैल्यूडेशन इसमें करना है, आप कुछ चीजें और बता सकते हैं, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए। Thank you very much, stay tuned with us, bye bye.